नमस्कार आप देख रहे हैं हिमाचल अभी अभी मैं दिव्या चाहान लाई हूँ काम की बात मेरे साथ ऐसा कई बार होता है जब आप घर से बाहा निकलते हुए अपना कार्ड घर पर ही भूल जाते हैं और आपके पास कैश भी नहीं होता ऐसे टाइम पर आप कुछ टीज खरीदना भी चाहें तो नहीं खरीद सकते हैं लेकिन आप आपकी ये परिशानी खत्म होने वाली है अब आप अपने कार्ड को वालेट से निकाले बिना और बिना किसी संपर्क के कहीं भी लेंदिन कर पाएंगे अब पेट्रोल भरवाने या किसी स्टोर से सामान खरीदने के लिए आप सिर्फ एक रिस्ट बैंड की मदद से पेमिंट कर सकते हैं कोरोना काल में और इसके बाद भी कॉंटेक्टलेस और डिजिटल पेमिंट का खूब इस्तिमाल होने लगा है अभी तक लोग सिर्फ टच एंड पे और यूपी आई पेमिंट का हिस्तिमाल करते रहे हैं लेकिन अब रिस्ट बैंड की मदद से पेमिंट करने की तकनिक आ गई है इन्हें वेरेबल पेमिंट डिवाइस भी कहा जाता है स्टेट बैंक ओफ इंडिया और एक्सेस बैंक ने डिजिटल पेमिंट को बढ़ावा देने के लिए वेरेबल पेमिंट की शुरुवात की है ये दोनों बैंक ऐसी घडियां उपलब्द करा रहे हैं जिने मशीन के पास लाते ही पेमिंट हो जाएगी इस वीडियो रिपोर्ट में हम आपको इस टेकनोलोजी के बारे में विस्तार से जानकारी देंगे ये वेरेबल डिवाइस ग्राहकों के बैंक खाते से सीधा लिंक्ट रहेगा और ये एक डेबिट कार्ड की तरहा काम करेगा इसके जरीए ग्राहक किसी भी ऐसे मर्चेंट के यहां शॉपिंग कर पेमिंट कर सकते हैं जो कॉन्टेक्ट लेस ट्रांसेक्शन सुईकार करते हों वेर एन पे डिवाइसेस को फोन बैंकिंग या एकसिस बैंक के किसी भी ब्रांच से खरीच सकते हैं जो लोग एकसिस बैंक के ग्राहक नहीं है वो अपने नजदी की एकसिस बैंक शाखा या वीडियो के वाइसे के जरीए घर बैठे ही बैंक में अपना खाता खुलवास सकते हैं और वेर एन पे डिवाइसे का प्रियोग कर सकते हैं किसी भी ऐसे मर्चंट के पास जो कॉन्टेक्टलेस पेमिंट स्विकार करते हों उनके यहाँ वेर एन पे डिवाइसे के जरीए बिना किसी दिक्कत के पेमिंट कर सकते हैं इसके चलते अब वालेट या फोन लेकर चलने का जणजट भी खत्म हो गया है इसके लिए यूजर्स को POS मशीन के उपर वेरेबल को लगाना होगा और पेमिंट हो जाएगा जैसे कार्ड के जरीए कॉन्टेक्टलेस पेमिंट करते हैं हलांकि इससे 5000 रुपे तक का ही पेमिंट किया जा सकेगा 5000 रुपे से अधिक के पेमिंट के लिए पिन की जरुरत पड़ेगी यानि पेमिंट कॉन्टेक्टलेस नहीं रहेगा इस प्रोग्राम के तहत ग्राहकों को 10% दी कैश बैक भी मिलेगा इसके लावा परचीज लिमिट के 100% के बराबर फ्रॉड लाइबिल्टी कवर भी मिलेगा हाली में रिजर्फ बैंक ओफ इंडिया ने कॉन्टेक्टलेस ट्रांजेक्शन की सीमा 2000 से बढ़ा कर 5000 रुपे की है यानि 5000 रुपे तक के पेमिंट के लिए आपको पिन नमबर डालनी की जरूरत नहीं है किसी वाइफाई काड या फिर वेरेबल डिवाइस की मदद से पेमिंट की जा सकती है इस टेकनोलोजी की बाद करें तो वेरेबल पेमिंट डिवाइस की तकनीक भले ही भारत में अब लॉंच हो रही हो लेकिन ये टेकनोलोजी नहीं नहीं है अमेरिका और यूरोप समेत कई देशों में स्मार्ट वाच की मदद से पेमिंट की जा सकती है एपल, सैमसंग और फिट बिट के स्मार्ट वाच में पेमिंट ऑप्शन पहले से ही मौजूद है उमीद करते हैं हमारी दीगई जानकारी आपको पसंद आई हो ऐसी ही जानकारीओं के लिए हिमाचोल अभियविस से जुड़े रहिए वीडियो को शेर कीजिए धन्यवाद बीती आदों से नाता सहेशना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा घर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए